ना कोई इंट्वियू, ना कोई एक्सा स्टेज और ना ही कोई मेंस एक्जाम। केवल एक एक्जाम के बेस पर आप भी एपॉइंट हो सकते हैं IDBI में। धिंडा क्लासेश वकेंशी अपडेट सिरीस में आज एक बार फिर से में आपके सामने हाजिर हूँ एक और जबर्दस वकेंशी के साथ। और ये वकेंशी है IDBI Executive and Assistant Manager Post Recruitment 2022 यानि कि IDBI ने निकाली है वकेंशी असिस्टन मैनेशर और एक्जेक्यूटिव की। चलिए इस वकेंशी के बारे में अब डिटेल से जानते हैं। उससे पहले में आपको बताना चाहूँगी कि धिंडा क्लासेश की Current Affairs Magazine सफलता एक्सप्रस का जून एडिशन आ चुका है। तो आप भी जल्दी से जल्दी अपनी प्रती बुक कीजिए। अब जानते हैं इस वकेंशी के बारे में डिटेल से। IDBA यानि Industrial Development Bank of India का घठन 1964 में भारत सरकार के द्वरा ही किया गया था। और इस दिपार्टमेंट ने निकाली है पूरी 1545 वकेंशी जिसमें से 1045 वकेंशी हैं एक्जेक्यूटिव की पोस्ट के लिए और 500 वकेंशी हैं एक्जेक्यूटिव के लिए एक्जाम होगा 9 जुलाई को एंड असेस्टन मैनेजर की पोस्ट के लिए एक्जाम होगा 23 जुलाई को इस वकेंशी में सबसे अच्छी बात यह है कि यह सिंगल एक्जाम बेस्ट है इसमें कोई इंटर्वियू नहीं है और इसकी सेलेक्शन प्रोसेस भी बहुत ही ज़्यादा सिंपल एंड इजी है चलिए अब जानते हैं इस वकेंशी के लिए रिक्वाइट एज लिमिट के बारे में यदि आप एक्जीक्यूटिव के लिए फॉम को फिल करना चाते हैं तो उसके लिए आपकी एज होनी चाहिए 20 से 25 साल के बेच और वहीं असिसेंट मैनिजर की पोस्ट के लिए आपकी एज होनी चाहिए 21 से 28 साल के बेच साथ ही अगर आप किसी रिजर्व केटेगरी से हैं तो आपको उसमें रिलाक्सेशन भी मिल जाएगा दोनों ही पोस्ट पर कॉलिफिकेशन में ग्रेजुएशन मांगी गई है पूरे 120 मिनट यानि की दो घंटे दिये जाएंगे यह एक्जाम बाइलिंग्विल यानि की हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगा तो यह बहुत ही अच्छी अपोचिनिटी है एक ही स्टेप यानि की एक ही एक्जाम में जोब हासिल करने की लास्ट डेट का इंतजार के बिना जल्दी से जल्दी आप यह फोम फिल कीजिए और ऐसी और जानकारी के लिए बने रहे धिंग्डा क्लासस के साथ